हेलो दोस्तों, ड्रीम ऑफ भारत के यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों, विश्व भूगोल की श्रृंखला में आज हम आप लोगों के सामने एक अगला वीडियो लेके आए हैं और आज का वीडियो अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन टॉपिक पे आने से पहले एक छोटा सा निवेदन है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। आज का जो टॉपिक है, आज का टॉपिक है वनस्पतियों का वर्गीकरण, वनस्पतियों का वर्गीकरण, बोटेनिकल क्लासिफिकेशन। तो आज की जो बन, आज का जो टॉपिक है ये वनस्पतियों के वर्गीकरण से संबंधित है और आज देखेंगे हम कौन-कौन से संघ हैं और किस-किस संघ में किस-किस वनस्पति को रखा गया है, किस संघ के अंतर्गत किस वनस्पति का अध्ययन किया जा रहा है। तो बिना समय गंवाए हुए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक बेशक छोटा है लेकिन एग्जाम ऑफ व्यू की दृष्टि से ये इम्पोर्टेंट है। तो आइए देख लेते हैं कौन-कौन सी वनस्पतियां हैं, कौन-कौन से संघ हैं वनस्पतियों का। तो इसमें है ट्रोपोफाइट, ट्रोपोफाइट, हाइड्रोफाइट, हाइग्रोफाइट। देखिए ये हाइड्रोफाइट है और नीचे जो है ये हाइग्रोफाइट है। इसके बाद है जीरोफाइट, इसके बाद है मेसोफाइट, क्रायोफाइट, हेलोफाइट, थैलोफाइट और पायरोफाइट। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम ट्रोपोफाइट की। ट्रोपोफाइट यह उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वन तथा घास वाली जो वनस्पतियां पाई जाती हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र वाले, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र वाले, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो वनस्पतियां पाई जाती हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो वनस्पतियां पाई जाती हैं उनका अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है? तो ट्रोपोफाइट के, ट्रोपोफाइट के अंतर्गत। यानी अगर हम बात करें, यानी बात करें उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की, तो जो भूमध्य, भूमध्य रेखा के अगर साइड साढ़े भूमध्य रेखा ये मान लीजिए जीरो डिग्री की अक्षांश रेखा है और इधर ऊपर तेईस सही एक बटे दो यानी साढ़े तेईस डिग्री की, साढ़े तेईस डिग्री की ये कर्क रेखा है और नीचे साढ़े तेईस डिग्री की मकर रेखा है, साढ़े तेईस डिग्री की मकर रेखा है। तो ये वाला जो क्षेत्र है पूरा, ये वाला जो पूरा क्षेत्र है यह कैसा है? यह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। तो यहाँ इस क्षेत्र के अंतर्गत जितनी भी वनस्पतियाँ तथा घास पाई जाती हैं, जितने भी वन तथा घास पाई जाती हैं, इनका, इन सभी का किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? तो ट्रोपोफाइट के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। इसके बाद है अगला हाइड्रोफाइट। हाइड्रोफाइट यानी कि हाइड्रोबिज जल, हाइड्रोफाइट यानी जल की ऊपरी सतह पर उगने वाली जो वनस्पतियां होती हैं, जल की जो ऊपरी सतह पर उगने वाली वनस्पतियां होती हैं, जैसे सिंगाड़ा हो गया, जलकुंभी हो गया, तो ये जितने भी वनस्पतियां हैं जो जल में रहती हैं और जल के ऊपरी सतह पर उगती हैं, तो इन सभी वनस्पतियों का, इन सभी वनस्पतियों का किस, किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? तो हाइड्रोफाइट के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है।
हाइड्रोफाइट जल की ऊपरी सतह पर उगने वाली वनस्पतियों का अध्ययन किया जाता है। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हाइड्रोफाइट का अध्ययन किया जाता है, यानी जो जल की ऊपरी सतह पर वनस्पतियाँ उगती हैं। इसके बाद है जीरो, इसके बाद है हाइड्रोफाइट। हाइड्रोफाइट यानी जो अधिक आर्द्रता वाला क्षेत्र है, अधिक आर्द्रता वाला क्षेत्र है जिसमें पाई जाने वाली जो वनस्पतियाँ होती हैं, अधिक आर्द्रता वाली क्षेत्र है, उसमें जो वनस्पतियाँ पाई जाती हैं उनका किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? तो हाइग्रोफाइट के अंतर्गत उनका अध्ययन किया जाता है। अगला है जेरोफाइट। जेरोफाइट यानी कि उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों में, यानी ये जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ, यानी ये बीच का जो क्षेत्र है, और इन क्षेत्रों में जो भी, जो भी रेगिस्तान क्षेत्र पड़ता है, जो रेगिस्तानी क्षेत्र पड़ता है, तो इसमें जो, इसमें जो वनस्पतियाँ उगती हैं, इसमें, इसमें यानी जीरोफिटिक वनस्पतियाँ जो होती हैं, यदि हम बात करें जीरोफिटिक वनस्पतियाँ की, तो उनमें क्या होता है कि उनमें, उनमें जो है पत्तियाँ नहीं पाई जाती, उनमें पत्तियाँ नहीं पाई जाती हैं, पत्तियों की जगह पे उनमें क्या होता है, कांटे पाए जाते हैं। पत्तियाँ क्यों नहीं पाई जाती? क्योंकि चूँकि वहाँ पानी की कमी होती है, भाई रेगिस्तान है, रेगिस्तान क्षेत्रों में पानी की कमी होती है। पानी की कमी, पानी की कमी से बचने के लिए चूँकि पत्तियाँ होती हैं, पत्तियाँ होंगी तो उनमें क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन होता है, ट्रांसपिरेशन होता है, और ट्रांसपिरेशन की वजह से वाटर लॉस होगा, वाटर लॉस होगा, जिसकी वजह से जो है नेचुरल ने क्या किया कि उसके पत्तियों की जगह पे इन्हें जेरोफिटिक यानी कांटे दे दिए हैं। पत्तियाँ जो है किसमें तब्दील हो जाती हैं, कांटे में, जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ ट्रांसपिरेशन की क्रिया नहीं हो पाती है, ट्रांसपिरेशन की क्रिया नहीं होती है, जिसकी वजह से इनमें नमी की मात्रा जो है वह बनी रहती है। और इनकी जो, इनका जो रूट होता है जेरोफिटिक प्लांट का, वो जो है काफ़ी गहराई तक जाता है, जिससे वहाँ से क्या होता है आसानी से जो है, क्योंकि वहाँ रेगिस्तान क्षेत्र में जो है पानी कमी होती है, तो ये आसानी से क्या करते हैं कि पानी को वहाँ से जो है वो एब्जॉर्ब कर लेती है। तो इसके अंतर्गत जो जीरोफिटिक प्लांट हैं तो उसका किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, तो जीरोफाइट्स के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। अगला है मेसोफाइट। मेसोफाइट यानी शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण, शीत और उष्ण, यानी कि अगर हम बात करें जो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की जो वनस्पतियाँ होती हैं, जिन्हें हम टैगा वनस्पतियाँ कहते हैं, टैगा वनस्पतियाँ कहते हैं, तो ये सभी वनस्पतियाँ, वनस्पतियों का किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, मेसो, मेसोफाइट। यानी अगर हम देखें तो लगभग जो साढ़े छाछठ, साढ़े छाछठ से नीचे, नीचे वाला जो क्षेत्र है वहाँ उसके अंतर्गत जो है ये वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। साढ़े छः, साढ़े छाछठ यानी आर्कटिक वृत्त जो है, आर्कटिक वृत्त की यदि हम बात करें तो अगर साउथ उत्तरी गोलार्ध की बात करें, यदि हम उत्तरी गोलार्ध की बात करें तो साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा से और साढ़े छः, साढ़े छाछठ डिग्री आर्कटिक वृत्त का जो बीच का समय है, जो जोन है, उसी जोन में लगभग जो है ये वनस्पतियाँ उगती हैं। इसके बाद है अगला जो है अगला वनस्पति, अगला कौन सा फाइलम है? तो वो है क्रायोफाइट। क्रायोफाइट यानी कि शीत शीत कटिबंधी टैगा वनस्पतियाँ जो है, शीत कटिबंधी टैगा वनस्पतियाँ जो है उनका किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? तो क्रायोफाइट का। यानी हम शीत कटिबंध की बात करें तो साढ़े छाछठ डिग्री, साढ़े छाछठ डिग्री से उत्तर की तरफ का जो क्षेत्र है, यानी कि अगर हम बात करें तो जो आर्कटिक वृत्त है, आर्कटिक वृत्त के उस पार, यानी साढ़े छाछठ से और नाइन्टी डिग्री के बीच का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र में जो है ये शीत कटिबंधीय क्षेत्रों में ये वनस्पतियाँ जो है उगती हैं, टैगा वनस्पतियाँ। तो इनका किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? क्रायोफाइट के अंतर्गत। अगला है हेलोफाइट। हेलोफाइट यानी नमकीन मिट्टी, नमकीन मिट्टी की वनस्पतियाँ, नमकीन मिट्टी में जो वनस्पतियाँ वनस्पतियाँ उगती हैं उनमें किसका अध्ययन किया जाता है? तो उनमें जो है हेलोफाइट का अध्ययन किया जाता है। इनमें मोस्टली जो है लाइकेन तथा काई। लाइकेन, यदि हम लाइकेन की बात करें तो लाइकेन जो है यह एल्गी तथा फंगी, एल्गी तथा फंगी से जो है यह मिलकर के बना होता है और यह सिम्बियोसिस का जीवन व्यतीत करता है, यानी सहजीविता का, सहजीविता का। एक जो है इसके लिए फूड का फॉर्मेशन करता है, खाना बनाता है, और दूसरा जो है इसके लिए आवास उपलब्ध कराता है। तो इस तरह से जो है ये सहजीविता, सहजीविता का जो है वो एक उदाहरण है। और इसका, इसका लाइकेन जो है इसका यूज जो है वो पॉल्यूशन में, पॉल्यूशन में भी इसका यूज किया जाता है लाइकेन का। और साथ ही साथ लाइकेन का उपयोग जो है और भी किया जाता है। इसके बाद है काई। काई जो है ये भी एक तरह की क्या है, वनस्पति है। इसके बाद है लिथोफाइट। लिथोफाइट जो कठोर चट्टानों पर वनस्पतियाँ उगती हैं उन्हें, उनका किसके अंतर्गत अध्ययन किया जाता है? तो लिथोफाइट के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। लिथोफाइट के अंतर्गत उगने वाली जो वनस्पतियाँ होती हैं वो कठोर चट्टानों पर उगती हैं, वो कठोर चट्टानों पर उगती हैं। इसके बाद है पायरोफाइट। पायरोफाइट यानी जो अग्नि प्रतिरोधी वनस्पतियाँ होती हैं, यानी ये अग्नि प्रतिरोधी वनस्पतियाँ जो होती हैं ये सवाना क्षेत्रों में पाई जाती हैं। सवाना क्षेत्रों में यदि हम सवाना की बात करें तो सवाना घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? सवाना घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? तो सवाना घास के मैदान की यदि हम बात करें तो अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप का जो क्षेत्र है, अफ्रीका महाद्वीप में ये सवाना जो है, सवाना प्रकार की जो वनस्पतियाँ होती हैं ये इन क्षेत्रों में पाई जाती हैं। तो अग्नि प्रतिरोधी वनस्पतियाँ जो होती हैं ये सवाना क्षेत्रों में पाई जाती हैं। तो इसी तरह इसी के साथ हमारा टॉपिक ये कंप्लीट होता है। अब इसी के साथ इजाज़त दीजिए। जय भारत, जय हिंद।